How to fix OnePlus 9R Battleground Mobile India not working on WiFi problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Battleground Mobile India not working on WiFi problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो गेम है कुछ इस प्रकार से प्रॉब्लम करते हैं। आप दोस्तों मान लीजिए किसी भी वाईफाई के साथ कनेक्ट करते हैं अपने मोबाइल को, तो वो वाईफाई के साथ आपका मोबाइल तो कनेक्ट हो जाते हैं, लेकिन आपका जो ये गेम है ये वाईफाई पे चलते नहीं है। ठीक है, तो अगर आप भी इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आ जाते है तो आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले चीज़ मैं आपको यही बताऊंगा, आपको ये जो गेम है ठीक है उसको अपडेट करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाइए, सबसे पहले ऐप को अपडेट करें। ऐप अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, सॉफ्टवेयर चेक करना है। सेटिंग पर जाइए, नीचे आके सिस्टम को ओपन कीजिए और आपका सॉफ्टवेयर चेक कीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है, सॉफ्टवेयर अवेलेबल अपडेट यहाँ पे आ रहा है तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है। उसके बाद रीचेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो मोबाइल के जो सेफ मोड रिबूट का ऑप्शन है उसको फॉलो करें। मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है। पावर ऑफ के बटन जो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे दो सेकेंड क्लिक करके रखना है, ओके कर देना है और सेफ मोड पे आपका फ़ोन रिबूट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आपको करना क्या है, नेक्स्ट पे दोस्तों आपको चेक करके देखना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो अच्छी बात है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए सेटिंग, ठीक है, ये होगा आपका इंटरफेस। स्क्रॉल डाउन करें, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करें, स्क्रॉल डाउन करें और उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है बी जी एम आई, ठीक है, बैटल ग्राउंड इंडिया। तो इसको सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको सबसे पहले तो स्टोरेज पर जाना है, इसका जो कैश है उसको क्लीन करना है। तो यहाँ पे प्रेस करें, कैश क्लीन हो जाएगा। नेक्स्ट आपको जाना है यहाँ पे मोबाइल डेटा एंड वाईफाई, उसके बाद आपको ये वाला ऑप्शन चेक कर लेना है। अगर ये यहाँ पे ऑन रहेगा तो आपको दिक्कतें आ सकती है, तो इसको बंद कर देना है और ग्रे कर देना है। और उसके बाद बैकग्राउंड डेटा इनेबल करना है। अगर ये वाला ऑप्शन इनेबल्ड है अनरिस्ट्रिक्ट डेटा यूजर्स, तो इसको बंद ही कर दीजिए, ठीक है, अगर ये ऑन रहता है तो। और यहाँ पे जो सेटिंग आप दिखाई दे रहा है ये ऑन है, ये तीनों ऑफ है, तो आपको यही सेटिंग अपने मोबाइल पे भी फॉलो करना है। उसके बाद मेक श्योर सारे परमिशन इनेबल रहे, file and media and microphone, ठीक है। सो यहाँ पे एक और ऑप्शन है परमिशन के अंदर पे, ये सेटिंग जो दिखाई दे रहा है remove permission if app isn't use, तो इसको आप बंद ही रखिए, ठीक है, इससे आपको दिक्कतें हो सकती हैं, तो इसको बंद रखिए। और उसके बाद ये सारे सेटिंग करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड then चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.